स्वास्थ और परिवार कल्यान मंत्री हैं जाहिद मुलेक उन्होंने काया कि दो महिला क्रिकेटर जो है जो जिम्वाववे से देश लोटी है याने की बांगलादेश लोटी हैं वो लोग कोविड का जो नया वैरियंट आया है ओमीकॉन ओमीकॉन के पॉजिटिव पाए गए हैं पॉजिटिव हुए हैं ये लोग जिम्वाववे से बांगलादेश लोटे थे और इसके बाद जब इनका कोविड टेस्ट किया गया तो ये दोनों ही खिलाडी पॉजिटिव पाए गया और इसके बाद जब जीन सिक्वेंसिंग की उनके positive report की तो उसके बाद पाया गया कि Omicron जो वाइरेंट है जो वाइरेंट है COVID virus का वो इन में पाया गया तो ये दुनिया के पहले cricketers बने हैं ये दो महीला cricketers जो है ये पहली दो cricketers बनी है जो इस variant के शिकार हुए है और COVID positive पाये गये हैं और जो मंत्री है है उनका कहना है कि इन्हें recover होने में कुछ वक्त लगेगा वैसे तो स्थिती सामान ये हैं बहुत जादा critical नहीं है और उन्हें protocol के अनुसार quarantine किया गया है और देख रेक में रखा गया है दो हफतों के लिए और इसके बाद जैसे ही वो recover कर जाते हैं तो इन्हें छोड़ द contact थे उन सभी का जो है वो test किया जा रहा है और उस test results का इंतजार किया जा रहा है और सब को already अलग कर दिया गया है India TV हर वक्त हर जगे डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV News Google Play Store या App Store पर